इस प्रकार से भूमि पर गंगा जी का जल निर्मल एवं पवित्र था और वह शोभा पा रहा था। उस समय भूमि पर ऋषि और गंधर्व यह सोच रहे थे। ऋषि और गंधर्वों ने यह सोचा कि भगवान शंकर के मस्तक से आया हुआ यह जल बहुत पवित्र है। उस पवित्र गंगा जल से आचमन करने से बहुत पुण्य प्राप्त होगा और जो शाप भ्रष्ट होकर आकाश से पृथ्वी पर आ गए थे, वह सब निष्पाप हो गए थे। गंगा जल में स्नान करने के पश्चात उन सब के पाप धुलने के कारण वह पुण्य से संयुक्त होकर प्रकाशमान जल के संपर्क से आनंदित हो रहे थे। यह सब शुभ पुण्य प्राप्त करने के पश्चात आकाश में पहुंचे और अपने लोकों को जा रहे थे। सब लोग गंगा जी में स्नान करने के पश्चात पापहीन हो गए थे। राजर्षि महाराज भगीरथ अपने दिव्य रथ पर आरूढ़ होकर आगे चल रहे थे।